दोस्तों, ये बताते हुए बेहद ही ज़्यादा दुख हो रहा है कि बॉलीवुड जगत के जाने माने फिल्म निर्माता विजय गलानी का बुधवार को लंदन में निधन हो गया है। और vijay galani ji blood cancer के इलाज के सिलसिले में पिछले कुछ महीनों से लंदन में थे और वही अपना इलाज करवा रहे थे और वे वहां अपनी फैमिली के साथ बोन मैरो ट्रांसप्लांट कराने के लिए लंदन गए हुए थे और वहां जाने के कुछ महीने पहले ही उन्हें अपनी इस बीमारी के बारे में पता चला था। और विजय गलानी जी ने एक प्रोड्यूसर के तौर पर कई फिल्में बनाई, जिसमें सूर्यवंशी,अचानक जैसी कई फिल्में शामिल हैं। उन्होंने 2001 में अजनबी का निर्माण भी किया था, जिसमें अक्षय कुमार, बॉबी देओल, करीना कपूर और बिपाशा बसु ने मुख्य भूमिका अदा की थी और इस फिल्म को खूब प्यार मिला था। और मेरे ख्याल से आप लोगों ने अजनबी फिल्म जो है वो देखे ही होंगे। और वही 2010 में गलानी साहब ने सलमान खान की वीर को प्रोड्यूस भी किया था। उनकी आखिरी प्रोडक्शन फिल्म the power थी और इस एक्शन इंटरटेनर को इस साल 14 जनवरी को एक ओटीटी प्लेटफॉर्म जी फाइव पर रिलीज़ किया गया था। और आपको बता दें कि गलानी साहब अपने पीछे परिवार में पत्नी, बेटा और बेटी को छोड़ गए हैं। और विजय गलानी साहब की मौत की खबर आने के बाद से ही बॉलीवुड इंडस्ट्री में शोक की लहर फैल गई है और तमाम सितारे और फैंस निर्माता की आत्मा को शांति के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। इस बीच विजय साहब के निधन से दुखी उनके दोस्त रजत रवाली ने शोक व्यक्त करते हुए कहा है, ये दिल तोड़ने वाला है। मेरी रोज़ाना उससे बात होती थी। कुछ दिन पहले विजय जी ने मुझसे कहा था कि वो अब पूरी तरह से ठीक हैं और विजय जी जल्द ही मुंबई लौटने वाला था और मैं इस खबर पर विश्वास नहीं कर पा रहा हूँ। अब मैं कभी उससे बात नहीं कर पाऊँगा। जी हाँ दोस्तों, और बॉलीवुड के कई बड़े-बड़े सेलिब्रिटी हैं जो लोग शोक व्यक्त कर रहे हैं। और अनिल शर्मा ने बताया है कि विजय गलानी के बेटे प्रतीक गलानी 3-4 दिन पहले ही लंदन से वापस आ गए थे, मगर अपने पिता की मौत की खबर मिलते ही प्रतीक जी फिर से लंदन के लिए रवाना हो गए। तो दोस्तों, हम लोगों की तरफ से बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध फिल्म निर्माता विजय गलानी साहब को भावपूर्ण श्रद्धांजलि। और आप जहां भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो दोस्तों, और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।